इस तरीके के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो है आपको ये पता होना चाहिए कि किस तरीके से जो है पोल गया था जी। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए कि ओवरहैंग और स्टिकी एंडेड एंजाइम के बदले सेम ओवरहैंग और सेम जो है स्टिकी एंडेड फ्रैगमेंट्स वाला एंजाइम हम यूज कर सकते हैं। एक टर्म आता है इस पर्टिकुलरली पर्सपेक्टिव से जिसको हम बोलते हैं आइसोकॉडामर्स। सुना है क्या इसके बारे में? आइसोकॉडामर्स, ये एक पर्टिकुलरली वो होता है कि आइसोकॉडामर्स जो है वो क्या होते हैं। अगर आपके पास आइसोकॉडामर्स के बारे में जानकारी है तो आप आसानी से जो है इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आइसोकॉडामर्स का मतलब ये होता है कि दोज एंजाइम्स, वो enzymes, those enzymes which produces, which produces same overhang, same overhang, ठीक है, ऐसे एंजाइम्स जो कि सेम ओवरहैंग जो है वो प्रोड्यूस करे। अब ये सेम ओवरहैंग क्या होता है? स्टिकी एंडेड। मैं आपको एग्जांपल के साथ दिखाता हूं, जरा सा यहां पे देखिए कि ये एक एंजाइम है एस ए एल फर्स्ट, जिसका रिस्ट्रिक्शन साइट इन्होंने दिया है सेल फर्स्ट का G T C G A C, ठीक है ना, सेल फर्स्ट। अब देखिए ये सेल फर्स्ट एक एंजाइम है जिसका वो है G T C G A C, ये है G T C G A C, यही होगा। अब दूसरा सीक्वेंस दूसरे फ्रेगमेंट का जो होगा यहाँ पे वो होगा G T C G A C, this one. Double stranded DNA कुछ इस फॉर्म में होंगे। यहां पे जो कट होगा वो जी और टी के बीच में, और यहां पे कट हो रहा है, ये आप देख रहे हैं। अब इस केस को समझने की कोशिश करें तो जब ये कट होगा तो ओवरहैंग या फ्रेगमेंट कितना जनरेट होगा, ये बीच के चार बेस पेयर्स, जरा देखिएगा, मैं यहां पे लिख भी दे रहा हूं कि एक तरफ आपको जी मिलेगा, दूसरी तरफ सी ए जी सी टी, ये देखिए यही चार बेस पेयर आपको ओवरहैंग मिल रहे हैं, ठीक है ना। और अगर इस साइड वाला देखें तो ये इधर होगा सी, ये होगा जी, यहां से सी के साथ जो जुड़ा होगा वो होगा ए जी सी टी, ये ओवरहैंग मिल रहा है। इस ओवरहैंग को देखें तो ये एक्चुअली फाइव प्राइम एंड से जो है वो टी सी जी ए नजर आ रहा है। ज्यादातर six base pair restriction site में जब कटिंग साइट जो है एकदम दोनों तरफ एंड टू एंड हो रही है तो बीच के जो, जो दोनों कटिंग साइट है, ऊपर वाले स्ट्रैंड और जो नीचे वाले स्ट्रैंड, उन्हीं दोनों के बीच का जो बेस पेयर होता है वही ओवरहैंग होता है, ठीक है ना। जैसे यहां पे क्या है, यही बीच का ओवरहैंग है टी सी जी ए, यहां पे टी सी जी ए, दोनों कटिंग साइट के बीच का।
इसीलिए ओवरहैंग ये दोनों जनरेट कर पा रहे हैं स्टिकी इंडेड के केस में। सेल फर्स्ट का ये साइट है, ठीक है ना, जिसका ओवरहैंग आपने देखा टीसीजीए था। मैं एक और एंजाइम यहीं पे मेंशन कर रहा हूं, that is X H O one. इसका जो है C T C G A G site है एक्स एच ओ वन। इसका जो साइट है वो है C T C G A G, ठीक है ना। आपने कुछ इस तरीके से देखा, मैं थोड़ा सा स्पेस शिफ्ट कर देता हूं यहां पे, C T C G A G. इसका जो नीचे वाला पोर्शन होगा वो होगा C T C G A G. ये दोनों स्ट्रैंड बन गए। अब इस दोनों स्ट्रैंड पे जो डाइजेशन होगा, यहाँ पे सी और टी के बीच में हो रहा है और सी और टी के बीच में हो रहा है। अब अगेन दोनों साइड के बीच का ओवरहैंग जरा सा देखिए, ये और ये, क्या दोनों एग्जैक्टली सेम नहीं है क्या? अगर आप इसको डाइजेस्ट करेंगे तो एक तरफा क्या आएगा, सी आएगा, इधर की तरफ जी आएगा और टी, ठीक है ना, ये डाइजेस्ट हो जाएगा ऊपर से, तो यहां की तरफ आ जाएगा ए जी जी सी टी, जैसा कि यहां पे हो रहा था A G C T, same overhang. तो दो ऐसे एंजाइम जिनका रिस्ट्रिक्शन साइट अलग है लेकिन ओवरहैंग सेम है, ऐसे एंजाइम्स को बोलते हैं आइसोकॉडामर्स। और आइसोकॉडामर्स को एक दूसरे के जगह पे यूज किया जा सकता है, ठीक है ना। आइसोकॉडामर्स को जो है एक दूसरे की जगह पे यूज किया जा सकता है, और वही चीज है यहाँ पे। अगर सेल वन का अल्टरनेटिव आप देखेंगे तो वो एक्स एच ओ वन ही यूज हो सकता है, बाकी नहीं यूज हो सकते। सेल वन एक स्टिकी इंडेड एंजाइम है क्योंकि ये जो है बीच में कट नहीं कर रहा है। तो उस केस से अगर आप देखेंगे तो cell one X H O one के बीच में इसका टीसीजीए था चार, बीच में यहाँ पे टीसीजीए है चार। इसमें देखेंगे हिंद थ्री में तो ये एजीसीटी है, ये नहीं हो सकता। S M A first blunt ended है, ये तो वैसे ही नहीं हो सकता क्योंकि एकदम बीच में कट कर रहा है। और पीएसटी फर्स्ट जो है वो कैसा है, वो टीजीसीए है। टीजीसीए और टीसीजीए में फर्क है। यहां पे देखिए टीसीजीए है सेल वन में, सेल वन में क्या है टीसीजीए, जो कि आपको यहां पे मिल रहा है TCGA, not in PST. PST में टीजीसीए मिल रहा है जो कि नहीं यूज हो सकते। तो सेल वन का अल्टरनेटिव क्या हो जाएगा, X H O one. X H O one जो है यहां पे है, यहां पे है। अब दूसरा एंजाइम क्या है, हिंद सेकेंड। हिंद सेकेंड अगर आप देखेंगे तो ये बीच में कट कर रहा है, जो कि ब्लंट एंडेड एंजाइम है, तीन बेस पेयर के बाद कट कर रहा है, जी टी वाई के बाद। एंड दैट्स वाई इस केस इसका जो अल्टरनेटिव होगा एक ब्लंट एंडेड एंजाइम ही होगा, स्टिकी के बदले स्टिकी और ब्लंट एंजाइम के बदले ब्लंट। तो इसका जो ब्लंट एंजाइम होगा वो सिर्फ एक ही है, वो है एस एम ए फर्स्ट। तो एस एम ए फर्स्ट जो है वो आंसर हो जाएगा X H O one and S M A first. ठीक है, तो इस तरीके से जो है इस क्वेश्चन को प्रोसीड करना था और सॉल्व करना था। होप कि आपको समझ में आ गया होगा।
I am Virendra Singh. I teach CSIR.